आज की वीडियो बहुत कैजूल है मैं आपके साथ कुछ ऐसी टिप शेयर करूंगा जो आप यूस कर सकते हो अगर आप अभी आने वाले पुशकर कैमल फिर में चाहने का प्लान कर रहे हो मैं अपने कुछ एक्सपिरेंसे शेयर करूंगा जो लास्ट यर मेरे को ऐसा लगा कि आपके काम आ सकते हैं सबसे पहला पॉइंट और यह चीज आप कंसिडर करना विकॉस मेरे साथ क्या हुआ था कि मैं आराउंड तीन या चार लेंसे कारी करके गया था अपने बैग में और पहले दिन जब मैं निकला मेरा बैग पूरा हेवी था काफी लेंसे थे मेरे पास और जब वहां पे आप आप एक्स्प्रोर कर रहे हो आप चल रहे हो इतनी देर विद इतने सारे लेंसे मैं अबके बैग बहुत जाड़ा एक तो यह चीर जाता है प्लस आप जब शूट कर रहे हो आप confused रहते हो कि कब कौन सा lens यूज करना है कि आप जादा photography में इतना ध्यान नहीं दे पाते हैं मेरा suggestion रहेगा पहले आप अपने mind में clear करो आप जाओ पुश कर camel fear थोड़ा explore करो 10-15 मिनट देखो फिर आपको क्या लगते है कि आपको wide angle shots अच्छे लगते हैं portrait shots चाहिए या आप क्या like करते हो उसे साबसे आप अपने mind में set कर लो कि for example आपको portrait shots चाहिए so मैं suggest करूंगा अगर आपके पस 50 f 1.8 lens है या 24-70 या 70-200 so basically आपको ऐसा lens चाहिए जिससे आप अच्छा blood effect capture कर सको और अच्छे portraits आपके वहाँ पे आ सकें because होगा क्या जब आप वहाँ पे जारे हो shoot करना है honestly वहाँ पे camel से जादा आपको photographer जादा देखने को मिलेंगे और आपके frame में मतलब बहुत chances हैं कि आपके हर frame में photographer आ सकता है तो आपको जादा से जादा blur effect चाहिए होगा पीछे background में so try करो f1.8 या at least f2.8 का lens अगर आप carry कर सकते हो तो आपके लिए काफी beneficial रहने वाला है नहीं तो अगर आपके पास 5.2, 70, 300 इस तरह की lenses हैं जहां पे आपको telephoto focal length मिलता है वो आपके काफी काम आ सकता है because यहां पे मैं आपको कुछ shots दिखाऊंगा जो मैं last year sigma का 6600 mm lens लेके गया था तो मैंने 400-600 mm के बीच में काफी portraits लिये अब उससे में को benefit हुआ कि मैं दूर से खड़े होके काफी distance का portrait ले सकता हूँ और blood effect में को जादा मिल रहा था उसके बाद question आता है कि किस time पे आपको shoot करना चाहिए मैं suggest करूँगा आप एकदम sunrise से आदा घंटा पहले निकलो shoot करने के लिए and around I think 5-6 बजे sunrise होगा 8-8 तक यह एक golden time है जहाँ आप shoot कर सकते हो और sunset के time let's say 5-7 बजे का आपके पास time है जहाँ पे आप अच्छे shots निकाल सकते हो उसके beach का जो time होगा वहाँ पे बहुत harsh light होती है sun एकदम आपके ऊपर होगा आप portraits तो अच्छे नहीं निकाल पाओगे हो सकता है कुछ different type का आप shoot कर पाओ अब next point आता है या next tip जो आपके साथ share करूंगा वो है जब आप portrait shoot कर रहे हो वहाँ पे क्या होगा आप जब camel fair पे जाओगे आपको बहुत लोग दिखेंगे जो अपने camels के साथ उनके owners बैठे होंगे कोई खाना बना रहा है कोई just बैठा हुए एक normal वहाँ पे culture जो है उस तरह का आपको कुछ दिखेगा उसको capture करने के लिए मेरे ही साब से यहां तो आप candidate ले सकते हो यह अगर आपको portraits लेने हैं जो आपकी staged portraits हैं वहाँ पे आप try करो पहले थोड़ा interact करो उनसे normally वो Hindi में कही लोग बात कर लेते हैं आप उनसे थोड़ा बात कर सकते हो फिर जब आप shoot करोगे तो वह आपके साथ थोड़ा comfortable रहेंगे and chances है कि आप better photos निकाल सकते हो अगर आप candidates try कर रहे हो तो better है आप a distance से shoot करो जहाँ आपकी focal lens जादा है तो उसको use करके आप portraits निकाल पा होगे है उसक इसी भी तरह का shot आप जैसी camera उठाओगे shoot करना start करोगे या जब आप shoot कर लोगे वह आपको सीधा एचीज बोलेंगे कि मतलब वह पैसे मांगें आपसे कि आपने shoot किया उनकी photo लिया तो in return वह आपसे पैसे मांगेंगे तो मेरे को यह चीज नहीं पता थी जब मैं पहले बा सकते हैं मेरे साब से ठीक है आप अपना कुछ art निकाल रहे हो आप photos निकाल रहे हो जिससे आपको fame मिल सकती है आप अपने Instagram पे डालो गया है आपके लिए content जन्रेट हो रहे है in return अगर आप उनको 10 रुपे या 20 रुपे भी दे रहे हो so I don't think वह इतना matter करना चाहिए आपको अगर आप पैसे नहीं देना चाहरे आप biscuits या कुछ ऐसी sweets या कुछ ऐसा एक अच्छा gesture in return आप उनको दे सकते हो अगर आप photos उनके click करते हो because वहाँ पे कहीं बच्चे भी आपको दिखेंगे उनके भी मैंने कहीं अच्छे photos capture किये थे in return आप उनको biscuits या कुछ ऐसा दे सकते ह तो मतलब काफी खुश हो सकते हैं तो यह कुछ चीजे हैं जो मैंने इतने time में realize करी जब मैं पिछले साल गया था तीन दिन मैंने वहाँ पर शूट कर रहा है अब वीडियो खतम करने से पहले एक additional tip मैं देना चाहूंगा कि जहां आप पुश कर Camel Fair के लिए जाओगे जहां पर होटेल्स है 90% होटेल्स Camel Fair से अल्मोस्ट 20 मिनट के walking distance पे हैं तो आपको चल के जाना पड़ेगा 15-20 मिनट मार्केट के दुरू बूरा रस्ता जाता है कहीं लोग प्रेफर करते हैं बाइक लेके वह distance cover करना बट मेरा suggestion रहेगा आप पैदल चलो जो भी 15-20 मिनट का रस् बिकाज रस्ते में आपको इतनी interesting चीजें मिलेंगी आपको काफी colorful shops हैं काफी interesting लोग मिलेंगे जिनके आप portrait shoot कर सकते हो activities काफी होती हैं तो मेरे हिसाब से better है आप पैदल चल के जाओ और रस्ते में जो आपको जो भी चीजे मिलती है उसको आप अच्छे से enjoy करो and capture करो photos में So, यही कुछ tips है जो मेरे end से मैं आपके साथ share करना चाहता था जो मेरा last year के experience आप उश्कर के लिए है So, I hope आप इस बार जा रहे हो, so best of luck to you guys and अगर आप photo share करना चाहते हो, आप Instagram पे hash TPP challenge यूज कर सकते हो, मेरे को tag कर सकते हो यहां हमारा Facebook group है The Photography Blogger Group उसको join कर गया आप आप बहाँ पे भी share कर सकते हो तो हम मिलते हैं आगे इसी तरह interesting and informative videos में, तब तक take care and give, click on झाल